सपना चौधरी सपना चौधरी के खिलाफ SC-ST Act के तहट केस दर्ज किया था अब पंजाब और हर्याना कोर्ट में इस केस की सुनवाई चल रही है बता दे कि सपना चौधरी इस केस की वजह से इतनी दबाव में चल रही थी कि उन्होंने आत्म हत्या करने तक का प्रयास किया था Big Boss के बाद सपना चौधरी का नाम घर-घर में पहुँच गया है सपना चौधरी की जल ही हिंदी सिनेमा में एंट्री होने जा रही है Big Boss के बाद अब सपना चौधरी को अफैदे ओल की एक फिल्म नानु की जानु में आईटम सौंग का ऑफर मिला है अप्रेन में रिलीस होने वाली इस फिल्म में सपना चौधरी बड़े परदे पर डांस करती हुई दिखाई देंगी तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सबस्क्राइब करना ना भूले